जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे क्रिया किसे कहते हैं, क्रिया की परिभाषा क्या होती है और इसके कुछ उदाहरण देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्रिया की परिभाषा। क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द के द्वारा जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य के जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य के करने या किसी कार्य के करने या करने या होने का करने या होने का बोध होता है बोध होता है उसे उसे क्रिया कहते हैं, उसे क्रिया कहते हैं। उसे क्रिया कहते हैं। उदाहरण देखते हैं इसके कुछ उदाहरण, जैसे जैसे राधा राधा गाती है। तो यहाँ पर जो शब्द आया है गाती, यानी कि गाना, तो ये क्या है? ये एक क्रिया है। इससे क्या पता चल रहा है कि कोई कार्य हो रहा है या करने का बोध हो रहा है। अगला दूसरा, मोहन जाता है, मोहन जाता है। तो यहाँ पर जाता है यानी कि जाना वर्ण क्या है? क्रिया, क्योंकि इससे किसी कार्य के होने या करने का बोध हो रहा है। अगला उदाहरण देखते हैं, राम राम खाता है, यानी कि राम खाना खा रहा है, राम खाता है। तो यहाँ पर खाता है क्या है? ये एक क्रिया है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो।